गाँव धनपुर छोटा सा गाँव था, जो चारों ओर हरे भरे जंगलों और पहाड़ियों से घिरा हुआ था। यहाँ के लोग साधारण जीवन जीते थे और उनका मुख्य काम खेती करना था। इस गाँव के बीचों बीच एक पुराना मंदिर था, जिसे लोग भगवान शिव का मंदिर कहते थे। इस मंदिर के आँगन में एक बड़ा और काला पत्थर रखा हुआ था, जिसे लोग काला पत्थर कहते थे। इस पत्थर के बारे में कई कहानियाँ थीं, लेकिन कोई नहीं जानता था कि इसका असली रहस्य क्या है। आशीष गाँव का एक किशोर लड़का था। उसकी उम्र सोलह साल थी, लेकिन उसकी बुद्धिमानी और साहस गाँव के बाकी बच्चों से कहीं अधिक थी। आशीष की माँ बचपन से ही उसे काले पत्थर के बारे में बताती आई थी, लेकिन हर बार एक ही चेतावनी दी जाती थी। उस पत्थर को छूना मत बेटा, उसमें एक पुराना श्राप छुपा है। आशीष हर रोज मंदिर के पास से गुजरते हुए उस पत्थर को देखता और सोचता कि आखिर इसमें क्या राज है। वह जानना चाहता था कि काला पत्थर क्या सच में श्रापित है या यह बस पुरानी कहानियों का हिस्सा है। एक रात आशीष को एक अजीब सपना आया। उसने देखा कि वह काले पत्थर के पास खड़ा है और अचानक से पत्थर चमकने लगता है। उसकी आँखों के सामने एक विशाल दरवाजा खुलता है और दरवाजे के पीछे एक उजली दुनिया दिखती है। जैसे ही आशीष दरवाजे के अंदर जाने वाला था, वह सपना टूट गया। सपने के बाद आशीष की जिज्ञासा और बढ़ गई। उसे यकीन हो गया कि इस पत्थर के पीछे कोई बड़ा रहस्य छिपा है। उसने तय किया कि वह इस रहस्य को सुलझाएगा, चाहे इसके लिए उसे कितनी भी मुश्किलों का सामना क्यों न करना पड़े। आशीष ने अपने दो सबसे अच्छे दोस्तों, विजय और रोहित, को अपनी योजना के बारे में बताया। पहले तो विजय और रोहित डर गए, लेकिन आशीष के आत्मविश्वास और जिज्ञासा को देखते हुए उन्होंने भी हाँ कर दी। तीनों दोस्तों ने मिलकर तय किया कि वे एक रात मंदिर जाएँगे और काले पत्थर का रहस्य जानने की कोशिश करेंगे। रात का समय था जब पूरा गाँव सो रहा था। आशीष, विजय और रोहित चुपचाप अपने घरों से बाहर निकले और मंदिर की ओर बढ़ने लगे। मंदिर अंधेरे में और भी डरावना लग रहा था, लेकिन तीनों ने अपनी हिम्मत को संभाले रखा। मंदिर के अंदर पहुँचते ही उन्होंने देखा कि काला पत्थर अपने सामान्य रूप में पड़ा हुआ था। आशीष धीरे धीरे पत्थर के पास गया और अपने हाथ से उसे छू लिया। अचानक से पत्थर में हल्की सी चमक उठी और मंदिर की दीवारों पर अजीब सी लिपि उभरने लगी। दीवारों पर उभरी लिपि प्राचीन संस्कृत में थी, जिसे आशीष पढ़ सकता था। उसमें लिखा था, जो इस पत्थर को जगाएगा उसे तीन चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। अगर वह चुनौतियों को पार कर लेगा तो उसे महान शक्ति और ज्ञान की प्राप्ति होगी, लेकिन असफलता पर उसे श्राप का सामना करना पड़ेगा।
आशीष ने यह संदेश अपने दोस्तों को सुनाया। तीनों को अब यह समझ में आ गया था कि यह कोई साधारण पत्थर नहीं है, बल्कि यह एक दरवाजा है जो किसी रहस्यमयी शक्ति का मार्ग दिखा रहा है। जैसे ही आशीष ने पत्थर को फिर से छुआ, चारों ओर घना अंधकार छा गया। उनकी टॉर्च और सारी रोशनी गायब हो गई। अचानक मंदिर के अंदर कुछ हलचल होने लगी। उन्हें अजीब अजीब सी परछाइयां दिखाई देने लगीं, जो उन पर हमला करने की कोशिश कर रही थीं। आशीष ने समझा कि यह पहली चुनौती है, अंधकार और भय का सामना करना। उसने अपने दोस्तों से कहा कि वे घबराएं नहीं और एक दूसरे का हाथ पकड़े रहें। तीनों ने मिलकर अपनी हिम्मत और विश्वास को बनाए रखा और धीरे धीरे अंधकार कम होने लगा। कुछ ही देर में सब कुछ फिर से सामान्य हो गया। पहली चुनौती पार करने के बाद एक और रहस्यमयी आवाज आई, अब तुम दूसरी चुनौती का सामना करोगे, मन के भटकाव से लड़ो। अचानक से मंदिर का वातावरण बदल गया। तीनों दोस्तों को ऐसा महसूस होने लगा कि वे अलग अलग जगहों पर हैं। आशीष ने खुद को एक सुंदर बगीचे में पाया, जहां सब कुछ शांत और सुखदायक था। उसे लगा कि उसे यहीं रुक जाना चाहिए। विजय और रोहित को भी ऐसी ही जगहों का आभास हो रहा था, जहां वे आराम कर सकते थे। लेकिन आशीष ने अपने मन को नियंत्रित किया और समझा कि यह भटकाव है। उसने अपने दोस्तों को पुकारा और सबने इस भटकाव से बाहर निकलने की कोशिश की। कुछ ही देर में वे फिर से मंदिर में आ गए। अब आखिरी और सबसे कठिन चुनौती का सामना करना था। मंदिर के भीतर की आवाज ने कहा, अब तुम्हें अपनी आत्मा की परीक्षा देनी होगी। जो सच्चा होगा वही यहां से सुरक्षित निकलेगा। तीनों दोस्तों के सामने एक दर्पण प्रकट हुआ। उस दर्पण में हर कोई अपने अपने रूप को देख रहा था। लेकिन यह कोई साधारण दर्पण नहीं था। यह उनकी बुराइयों और कमजोरियों को दिखा रहा था। आशीष को अपनी कमजोरी के रूप में संदेह दिखाई दिया, विजय को लालच और रोहित को भय। आशीष ने खुद से कहा, मैं अपनी कमजोरियों पर काबू पाऊंगा और इस चुनौती को पार करूंगा। विजय और रोहित ने भी अपने भीतर के डर और लालच को छोड़ने का संकल्प किया। तीनों ने अपने अपने दर्पणों का सामना किया और उन्हें तोड़ दिया। तभी मंदिर के अंदर एक जोरदार आवाज गूंजी और काला पत्थर पूरी तरह से चमकने लगा। तीनों दोस्तों ने चुनौतियों को सफलतापूर्वक पार कर लिया था। अब उनके सामने एक दरवाजा खुल गया, जो काले पत्थर के भीतर छिपा हुआ था। दरवाजे के पार एक विशाल हॉल था, जहां एक प्राचीन मूर्ति स्थापित थी। मूर्ति के पास एक पुस्तक थी, जिसमें अद्वितीय ज्ञान और शक्तियां छुपी हुई थीं। आशीष ने उस पुस्तक को उठाया और उसे पढ़ा।
पुस्तक में वह ज्ञान था जो सदियों से छिपा हुआ था, जीवन का रहस्य, आत्मा की शक्ति और मन की अनंत संभावनाएं। तीनों दोस्तों ने उस ज्ञान को समझा और महसूस किया कि उनके जीवन में अब कुछ भी असंभव नहीं रहा। आशीष, विजय और रोहित ने मंदिर से बाहर निकलकर गांव लौटने का फैसला किया। उनके दिल में अब कोई डर नहीं था, बल्कि एक नई ऊर्जा और आत्मविश्वास का संचार हो चुका था। वे अब जानते थे कि उन्होंने न सिर्फ काले पत्थर का रहस्य सुलझाया, बल्कि अपनी आत्मा की सच्चाई को भी पहचाना है। गांव के लोग जब यह सुनेंगे तो वे भी अचंभित रहेंगे। लेकिन तीनों ने तय किया कि वे इस रहस्य को किसी को नहीं बताएंगे। यह ज्ञान सिर्फ उनके लिए था, एक ऐसा रहस्य जो उनकी जिंदगी बदल देगा। अब गांव में उनके लिए सब कुछ बदल चुका था। आशीष, विजय और रोहित ने अपने जीवन में उस ज्ञान का प्रयोग करना शुरू किया जो उन्होंने मंदिर से प्राप्त किया था। उनके फैसले अब पहले से अधिक समझदारी भरे और संतुलित हो गए थे। वे जानते थे कि वास्तविक शक्ति उनके अंदर है, उनके साहस, सत्य और आत्मविश्वास में। आशीष और उसके दोस्तों की यह यात्रा न सिर्फ एक रहस्यमयी पत्थर का रहस्य सुलझाने की थी, बल्कि यह आत्म-खोज, साहस और सच्चे ज्ञान की प्राप्ति की भी कहानी थी। जब इंसान अपने डर और कमजोरियों का सामना करता है, तभी उसे सच्ची शक्ति और सफलता मिलती है।